असलाम लेकुम, खुशाम देर, डेली व्लॉग इन किचन, मैं आज बना रही हूँ, गॉल्डन मेट, यानि के हल्दी वाला दूद, तरीका बजाती हूँ आपको ये कैसे बनाया जाता है, एक कप, दूद गरम हो जाए, फेमेच में हल्दी और डालूगी काली मेच, शींकों के लिए हल्दी और काली मिर्च वाला दूद बहुत अच्छा है, जो लोग जंगफूड जियदा खाते हैं, उनके लिए हल्दी जवान, सब हल्दी वाला दूद पीना बहुत अच्छा है, हल्दी उप्टन मनाने के भी बहुत काम आती है, शादियों के उप्टन में डालन डूरस इन वहाल को ना पालस और नहीं होता है। च्वचय के पृपतन से रहां साफ होता है, जूरियां खत्म पृती हैं। जिन लोगों को नीद नहीं आती है। वह दोला की दूज दवाई कहने की जूच्छ नहीं होती हल्के बहुत अच्छी नीद आती है। हल्दी के बहुत ज्यादा सेंक्रों फाइदे हैं अब मैं इसमें हल्दी डालू ही अच्छी तरह बॉइल होगा दूद इसके बेश्मार फाइदे हैं जोडों के दर्द के लिए ये बहुत अच्छा है तो लो ते हमारे गुटनों में दर्द हो रहा हम सीलिया नहीं चड़ सक बच्छों को बड़े हैं जो बच्छे बहुत विएख होती हैं अबदल्ला जैसी उनको तो लाजबी बिलाएं अबदिल्ला को यह मैं अब अभदी अबेश्मार जी बनारी हैं जैसे बढ़ती उमर में ब़िए आ रही हैं पर पीना शुरू करें ब़िए नहीं अए इंगी मारियां खत्म हो जाएंगे कल जाएगा हल्दी बाला दूद इसको मैंने तीन चार मिल्ट तक पकाऊंगी हूँ फिल्जे पिल्टी हूँ थोड़ा स्टूला भी स्लो करती हूँ ज्यादा पकाने से स्लो चूला तक अलहम देखें हल्दी का कलर किता प्यारा आ रहा है चार काली मिल्ट डालें खल्दी वालदा दूद पक गगे त्यार हो गए हमने यह डालती हूँ कपने माशाला बहुत मज़े का दूर है अब में इसमें डालूगी शेयद डाल कर एक चमच शेयद डालूगी तो मेरा ये गोल्डन मिल्क त्यार होगी है जोड़ा के दर्द के लिए बहुत अच्छा है जिसको चिंके बहुत ज्यादा आरी है और ये दूर पिये रात को सोते वकत पीए या फिर सुबह उटके पीए रात को सोते वकत हल्दी वाला दूर बहुत अच्छा है जी अलहम्दलिल्ला हमरा ये हल्दी वाला दूर त्यार हो गया है ये जो काली में उसको खाना नहीं है बस आपने दूर बीने काली मिर्चों को नीचे छोड़ देन ये इसी से ही आपके ठीक हो नहीं है काली मिर्चों से अलहम्दुलूला ये मारत त्यार हो गए है दूप हल्दी वाला गॉल्डन मेरी अच्छी लगे तो कॉमेट्स करना है लाइक करना है शेयर करना है सब्सक्राइब करना है अलाफीर